स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग hindi_grammar के अंतर्गत विशेषण को समझने वाले हैं। जी हाँ, काफ़ी ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ढेर सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कुछ फेमस क्वेश्चन तो आप लोग सुने भी होंगे, पढ़े भी होंगे, जैसे कि इतिहास का विशेषण क्या होगा। ऑप्शन ए में दिया रहेगा ऐतिहासिक, बी में दिया रहेगा ऐतिहासिक, सी में दिया रहेगा इतिहास, डी में कुछ और, इसी तरीके से करके क्वेश्चन पूछा जाता है। राष्ट्र का विशेषण क्या होगा, ऑप्शन ए में दिया रहता है राष्ट्रीयता, बी में दिया रहेगा राष्ट्रीय, ठीक है, सी में दिया रहेगा राष्ट्रिक, ठीक है, इस तरह से करके क्वेश्चन पूछा जाता है। और इस तरह के क्वेश्चन स्टूडेंट से बन नहीं पाते हैं और छोड़कर वो चले आते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो को अगर आप लोग कंप्लीट देख लेते हैं बिना स्किप किए, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ, मैं पूरी गारंटी दे रही हूँ कि इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़कर नहीं आएंगे, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट बनाकर आएंगे। जिस दिन आप लोग का एग्ज़ाम होगा ना, एग्ज़ाम देने के लिए आप लोग जाएंगे, तो उस दिन वहीं पर सभी स्टूडेंट परेशान होंगे, कंफ्यूज होंगे कि इस सवाल का क्या जवाब होगा, लेकिन आप लोग एकदम धड़ाधड़ बना रहे होंगे। तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। विशेषण को समझेंगे, इसके हर एक टाइप को डीपली जानेंगे, तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक, जैसा कि मैं पहले ही बताई कि कंप्लीट वीडियो को देखना है, हर एक पॉइंट को ध्यान से समझना है। और हाँ, मस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक कर दे, दबाकर शेयर कर दे, और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। So now without any further delay let's go to start. समझते हैं यहाँ पर हम लोग ज़्यादा बात ना करते हुए डायरेक्ट मुद्दे पर ही आते हैं। देखिए, मैं लिख दी हूँ hindi_grammar फॉर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ, यानी कि ये स्पेशली क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए है। इसके अलावा अगर आप किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि hindi_grammar लगभग लगभग हर एग्जाम में तो सेम ही पूछा जाता है। अब जैसे कि विशेषण ही मान लीजिए, ये टॉपिक जो है ना टेंथ ट्वेल्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, और अगर आप किसी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी विशेषण से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए समझते हैं यहाँ पर हम लोग विशेषण, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है adjective, उस शब्द को कहते हैं जो संज्ञा की विशेषता को बताए। देखिए, नाम ही में है विशेषण, यानी कि जो विशेषता बताए, किसकी, तो संज्ञा की। संज्ञा ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, संज्ञा सर्वनाम, जस्ट इसके पहले वाले वीडियो में। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देख रखा है तो ज़रूर देखें, लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। नहीं तो आप लोग चैनल का होम पेज खोलिए, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइए, वहाँ पर आप लोगों को hindi_grammar फॉर न्यू सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस के नाम से प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगा। उस पर क्लिक करेंगे तो hindi_grammar में जो भी पढ़ाया गया है वहाँ पर प्रत्येक वीडियो आप लोग को मिल जाने वाला है, देख सकते हैं, ठीक है ना। तो संज्ञा एक बार फिर से बता दे रही हूँ मैं, संज्ञा किसी भी चीज़ का नाम कहलाता है। संज्ञा इज इक्वल टू नाम, बताई थी ना मैं, किसी भी चीज़ का नाम संज्ञा कहलाता है। तो अब यहाँ पर देखिए, विशेषण उस शब्द को कहते हैं जो संज्ञा की विशेषता को बताए, क्वालिटी बताए। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर समझिए, यहाँ पर लाल टोपी लिखा गया है, तो यहाँ पर टोपी एक नाम है ना, यानी कि टोपी एक संज्ञा है, नाम को ही क्या कहते हैं हम लोग, संज्ञा। तो टोपी एक संज्ञा हो गया, ठीक है। अब इसकी विशेषता कौन बता रहा है, इसकी क्वालिटी कौन बता रहा है, इसके आगे वाला ये शब्द लाल। टोपी कैसी है, तो लाल है, ठीक है, लाल टोपी, यानी कि लाल से हमें इस टोपी की विशेषता पता चल रही है, ठीक है, कि टोपी लाल है, क्वालिटी पता चल रही है ना। तो ये जो लाल शब्द है ना, इसी को क्या कहेंगे, इसी को कहेंगे विशेषण, जो कि विशेषता बता रहा है संज्ञा की, जो कि टोपी क्या है, एक संज्ञा है। उसी तरीके से सुंदर लड़की, लड़की एक संज्ञा है, ठीक है। अब लड़की की विशेषता कौन बता रहा है, क्वालिटी कौन बता रहा है, तो ये सुंदर, ये शब्द सुंदर लगा है तभी तो पता चल रहा है ना कि लड़की कैसी है, सुंदर है, ठीक है। तो सुंदर क्या बता रहा है, क्वालिटी बता रहा है, विशेषता बता रहा है लड़की की, यानी कि संज्ञा की। तो सुंदर क्या कहलाएगा, विशेषण कहलाएगा। उसी तरीके से बताइए, अच्छा लड़का, यहाँ पर इसमें विशेषण कौन है? सबसे पहले लड़का तो संज्ञा हो जाएगा, और लड़का की क्वालिटी कौन बता रहा है, विशेषता कौन बता रहा है, तो ये अच्छा शब्द, तो अच्छा ये जो शब्द है ना, यही विशेषण कहलाएगा, ठीक है। उसी तरीके से उपजाऊ ज़मीन, ज़मीन कैसी है, तो उपजाऊ है, भूमि उपजाऊ है। किस शब्द से पता चल रहा है, तो इस उपजाऊ शब्द से पता चल रहा है, यानी कि ज़मीन की क्वालिटी इस शब्द से पता चल रही है, ठीक है ना। तो इस शब्द को यानी कि उपजाऊ को क्या कहेंगे, विशेषण कहेंगे, adjective कहेंगे। उसी तरीके से मैला कपड़ा, कपड़ा कैसा है, मैला है। कपड़ा की क्वालिटी किस शब्द से हमें पता चल रहा है, तो मैला इस शब्द से पता चल रहा है, तो मैला इस शब्द को क्या कहेंगे, विशेषण कहेंगे। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। एक बार डेफिनेशन मैं खुद से बोल दे रही हूँ कि विशेषण उस शब्द को कहते हैं जो संज्ञा की विशेषता बताए, बस। चलिए अब यहाँ पर विशेषण आप लोगों को समझ में आ गया। अब विशेषण के चार प्रकार हैं, चार भेद आप कह सकते हैं, चार टाइप। पहला है Gunvachak visheshan, दूसरा है Sankhyavachak visheshan, तीसरा है Pariman vachak visheshan, चौथा है Sarvnamic visheshan. ध्यान से समझेंगे, आराम आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है। सबसे पहला जो टाइप है इसको हम लोग समझते हैं कि Gunvachak visheshan किसे कहते हैं। देखिए नाम ही में है गुण, यानी कि वह विशेषण जो किसी संज्ञा का गुण दोष के बारे में बताए, ठीक है। उसका, उस संज्ञा में क्या गुण है, क्या दोष है, उसका रंग कैसा है, उसका आकार कैसा है, उसके गुण के बारे में बताए, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे हम लोग, Gunvachak visheshan. जैसे कि लाल रुमाल, रुमाल कैसा है, लाल है, रंग के बारे में, इसके गुण के बारे में बता रहा है कि हाँ रुमाल कैसा है, लाल है, तो इसको क्या कहेंगे, ये जो लाल है इसको Gunvachak visheshan कहेंगे। उसी तरीके से अमीर आदमी, आदमी का गुण बता रहा है, मतलब आदमी कैसा है तो अमीर है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना अमीर, ये शब्द क्या कहलाएगा, गुणवाचक।
जहरीला सांप, तो सांप कैसा है? जहरीला है, ये इसका गुण बताया जा रहा है, क्वालिटी बताई जा रही है ना, इसमें क्या गुण है। और दोष भी होगा तो भी वो क्या कहलाएगा? गुणवाचक विशेषण ही कहलाएगा। गुण, दोष, रंग, आकार के बारे में जो बताए विशेषण उसे हम लोग गुणवाचक ही कहते हैं। तो सांप क्या है? जहरीला है, तो जहरीला ये जो शब्द है ये क्या कहलाएगा? गुणवाचक। सरकारी नौकरी, नौकरी कैसी है? तो सरकारी है, ठीक है, प्राइवेट तो है नहीं, यहाँ पर गुण की बात की जा रही है कि नौकरी सरकारी है, तो यहाँ पर सरकारी लफ्ज़ क्या कहलाएगा? सरकारी शब्द गुणवाचक विशेषण कहलाएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा जो टाइप है वो है Sankhyavachak visheshan. इसके नाम में भी है संख्या, यानी कि जिस विशेषण से हमें संख्या का बोध हो, ठीक है, उसे कहते हैं हम लोग Sankhyavachak visheshan. विशेषण बहुत ही आसान है याद रखना। देखिए गुणवाचक विशेषण क्या, क्या ट्रिक है याद रखने का, इसके नाम ही में है गुण, यानी कि जो गुण और दोष बताए उसे कहते हैं गुणवाचक विशेषण। Sankhyavachak visheshan, विशेषण किसे कहते हैं? नाम ही में है संख्या, पहचानने का ट्रिक हो गया कि जो विशेषण संख्या को बताए उसे कहते हैं हम लोग Sankhyavachak visheshan. जैसे कि चार लड़के, यहाँ पर संख्या नंबर पता चल रहा है ना, चार लड़के, लड़के कितने हैं तो चार हैं, तो ये जो चार शब्द है ये क्या कहलाएगा? Sankhyavachak visheshan कहलाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए पांच लड़कियाँ, लड़कियाँ कितनी है तो पाँच है, यानी कि जिसको हम लोग गिन पा रहे हैं, ठीक है, संख्या जो नंबर को डिनोट कर रहा है, ठीक है, इसको क्या कहेंगे हम लोग? Sankhyavachak visheshan. सात दिन, दिन कितना तो सात, यानी कि यहाँ पर नंबर संख्या का बोध हो रहा है ना, जिसको हम लोग गिन सकते हैं, तो सात दिन क्या कहलाएगा? संख्यावाचक। आठ पुस्तकें, पाँच कलम, दस मार्कर, पचास फैन यानी कि पंखे, चालीस पेड़, ठीक है, यानी कि वृक्ष, तो जिससे संख्या का बोध हो उसे Sankhyavachak visheshan. अब तीसरा जो टाइप है परिमाणवाचक विशेषण, इसके नाम से भी आप लोग आसानी से याद रख सकते हैं। देखिए ट्रिक क्या है कि परिमाण यानी कि जिसको हम लोग नाप तौल तो सकते हैं किंतु गिन नहीं सकते, इस तरह की जो विशेषता बताए ना उसको कहते हैं हम लोग परिमाणवाचक विशेषण। जैसे कि मैं कहूँ कि मेरे लिए थोड़ा पानी लेकर आओ, तो थोड़ा पानी, थोड़ा पानी, पानी को क्या हम लोग गिन सकते हैं? एक पानी, दो पानी, तीन पानी। थोड़ा पानी से क्या पता चला कि पानी को नाप तौल सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा पानी ये क्या कहलाएगा? परिमाणवाचक, यानी कि थोड़ा ये जो शब्द है ना इससे संख्या का बोध नहीं हो रहा है, गिनने का बोध नहीं हो रहा है। थोड़ा से क्या पता चल रहा है कि हम माप तोल सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते हैं। थोड़ा पानी से क्या पता चल रहा है कि हम पानी को गिन थोड़ा ना सकते हैं, माप तोल सकते हैं। तो ये जो थोड़ा शब्द है ना क्या कहलाएगा? परिमाणवाचक संख्या। उसी तरीके से थोड़ी रोटी, ठीक है, थोड़ी रोटी यानी कि वहाँ पर जो है ना काउंट नहीं किया गया है कितनी रोटी, थोड़ी रोटी। उसी तरीके से कुछ पैसे, पैसे को काउंट नहीं किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ी, कुछ, थोड़ा दूध लेकर आओ, ठीक है, कुछ पैसे लेकर आओ, ठीक है, या फिर कुछ किताबें वहाँ पर रखी हुई हैं, ठीक है, तो ये सभी शब्द क्या कहलाएंगे, परिमाणवाचक विशेषण कहलाएंगे, जो कि संख्या का बोध नहीं। देखिए जिसको हम लोग गिन सके उसे कहते हैं हम लोग Sankhyavachak visheshan, और जिसको गिन ना सके, जिससे सिर्फ नाप तौल का बोध हो जिस विशेषण से, उसे हम लोग कहते हैं परिमाणवाचक विशेषण। चौथा जो टाइप है वो है Sarvnamic visheshan. किसे कहते हैं Sarvnamic visheshan? वह सर्वनाम जो संज्ञा की विशेषता बताए उसे कहते हैं हम लोग Sarvnamic visheshan. यानी कि यहाँ पर कोई शब्द आपका विशेषण नहीं बत, कोई शब्द आपको विशेषता नहीं बताएगा। यहाँ पर सर्वनाम, सर्वनाम किसे कहते हैं? जो नाम के बदले में इस्तेमाल हो, जैसे कि मैं, तुम, आप, आप लोग, ठीक है, वह, वह लोग, तो ये सभी सर्वनाम हैं। और अगर सर्वनाम ही खुद संज्ञा की विशेषता बताने लगे तो उसे कहते हैं हम लोग Sarvnamic visheshan. यानी कि सर्वनाम ही अगर संज्ञा की, नाम की विशेषता बताने लगे उसे हम लोग क्या कहते हैं, Sarvnamic visheshan. जैसे कि देखिए यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, यह किताब मेरी है। किताब किसकी है? तो मेरी है। मेरी, आप देखिए ये क्या है, ये सर्वनाम है, लेकिन यहाँ पर ये विशेषता बता रहा है किताब की कि किताब किसकी है, किताब मेरी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सर्वनाम है ये खुद क्वालिटी यानी कि विशेषता बताने की बात कर रहा है, खुद विशेषता बता रहा है कि किताब मेरी है। तो यहाँ पर ये जो मेरी शब्द है ना, ये क्या कहलाएगा, ये Sarvnamic visheshan कहलाएगा। सर्वनाम होते हुए भी ये संज्ञा की विशेषता बता रहा है कि किताब किसकी है, तो मेरी है, ठीक है। ये मार्कर मेरा है, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, ये भी Sarvnamic विशेषण कहलाएगा, क्योंकि मेरा या फिर मेरी, ये जो लफ्ज़ है ये सर्वनाम है, ठीक है। उसी तरीके से वह लड़की सुंदर है, वह लड़की, यहाँ पर लड़की के पहले वह आ रहा है ना, तो वह ये क्या कहलाएगा, Sarvnamic visheshan कहलाएगा। कौन सी लड़की, तो वह लड़की। तो वह ये जो शब्द है ना, ये जो है ना लड़की का जो है ना डिनोट कर रहा है, कौन सी लड़की, तो वह लड़की, ठीक है। यानी कि यहाँ पर सर्वनाम ही क्या कर रहा है, विशेषता बता रहा है। उसी तरीके से तुम्हारा घर बड़ा है, तो यहाँ पर तुम्हारा घर बड़ा है, तो तुम्हारा घर, घर किसका, तो तुम्हारा, तो यहाँ पर सर्वनाम, ये क्या है, एक सर्वनाम है, ये क्या कहलाएगा, Sarvnamic visheshan कहलाएगा। तो I hope आप लोगों को विशेषण को ये विशेषण के ये चारों प्रकार समझ में आ गए होंगे, Gunvachak visheshan, Sankhyavachak visheshan, Pariman vachak visheshan और Sarvnamic visheshan. अब चलिए हम लोग बात करते हैं जो आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं संज्ञा यानी कि नाम को देकर कि इसका क्या विशेषण होगा, उसके कुछ शब्द को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। जैसे कि ब्लू कलर के मार्कर से जो मैं लिखी हूँ यहाँ पर वो सभी संज्ञा है, ठीक है, और उसका ये विशेषण ब्लैक कलर के मार्कर से जो मैं लिखी हूँ उसका विशेषण बनाया हुआ है। जैसे कि अपराध का विशेषण क्या होगा, जो क्वेश्चन पूछा जाता है, अपराध का विशेषण क्या होगा, इतिहास का विशेषण क्या होगा, तो वहीं पर कुछ इंपॉर्टेंट जो शब्द है ना उसको चुन चुन कर मैं यहाँ पर लिख ले लिख दी चुकी हूँ बोर्ड पर। चलिए देखते हैं। अपराध, ये एक संज्ञा है और इसका विशेषण होता है अपराधी। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अपराध का विशेषण क्या होगा। ऑप्शन ए में दिया रहेगा आपराधिक, बी में दिया रहेगा अपराधी। तो ध्यान से देखिएगा, आपराधिक नहीं अपराधी, अपराध का विशेषण अपराधी। उसी तरीके से इतिहास का विशेषण ऐतिहासिक होता है। ऑप्शन ए में दिया रहेगा ऐतिहासिक, तो ऐतिहासिक नहीं टिक कर दीजिएगा और ना ही ऐतिहासिक टिक कीजिएगा, ऐतिहासिक, देखिए ऐतिहासिक, ठीक है, इतिहास का विशेषण ऐतिहासिक। उसी तरीके से खर्च का विशेषण खर्चीला, जल का विशेषण जलीय, विज्ञान का विशेषण वैज्ञानिक, ध्यान में रखिएगा। और उसी तरीके से है शरीर, शरीर का विशेषण होता है शारीरिक। उसी तरीके से परिवार का विशेषण पारिवारिक, प्रथम का विशेषण प्राथमिक और प्यास का विशेषण प्यासा, ठीक है, वह कुत्ता प्यासा है, वो कौवा प्यासा है, वह बकरी प्यासी है। तो बकरी कैसी है तो प्यासी है, कुत्ता कैसा है प्यासा है। यहाँ पर विशेषण पता चल रहा है ना, विशेषता पता चल रही है। तो प्यास तो हो गया संज्ञा और इसका विशेषण प्यासा। उसी तरीके से पृथ्वी का विशेषण पार्थिव होता है। आगे बढ़िए, राष्ट्र का विशेषण राष्ट्रीय होता है, ठीक है। उसी तरीके से विवाह का तो वैवाहिक, और उसी तरीके से है बिहार, बिहार का विशेषण होता है बिहारी। हम लोग बिहारी है, एक बिहारी सब पर भारी, ठीक है। तो बिहारी से क्या पता चल रहा है कि बंदा कैसा है तो बिहारी है, ये विशेषता पता चल रही है। तो बिहार तो हो गया नाम यानी कि संज्ञा, और इसका विशेषण हो गया बिहारी, ठीक है। उसी तरीके से भारत, तो भारत का विशेषण भारतीय, हम लोग गर्व से कहते हैं कि हम भारतीय हैं, ठीक है। उसी तरीके से भूगोल, भूगोल का विशेषण भौगोलिक, ठीक है। तो इसी तरीके से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कोई भी एक संज्ञा उठा कर दे देगा और कहेगा कि इसका विशेषण बताइए क्या होगा, और नीचे चार ऑप्शन रहेंगे। I hope आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर इसी वजह से मैं कुछ इंपॉर्टेंट संज्ञा और उसके हुए उसके बनाए हुए विशेषण को लिख दी थी, जो कि ये इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि इन्हीं में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे कोई भी एक शब्द उठाकर, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो कुछ भी आज के इस वीडियो में बताया गया, समझाया गया। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि ये विशेषण, ये जो टॉपिक है, ये आप लोग को कंप्लीट समझ में आया है कि नहीं। अगर समझ में आया है, जो कुछ भी समझाया गया है, then video को लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को शेयर कर देना है ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से खुशी खुशी ले लीजिए स्क्रीन शॉट।
तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया होगा। चैनल पर नए नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिए होंगे। तो इसके नेक्स्ट वीडियो में अब हम लोग मिलेंगे, जो भी टॉपिक होगा, जैसे कि अभी hindi_grammar पढ़ाया जा रहा है, साथ में उर्दू ग्रामर भी मैं लेकर चल रही हूँ, तो सारा का सारा टॉपिक कंप्लीट होगा। सारा का सारा hindi_grammar का जितना भी टॉपिक है जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सारे कवर कराए जाएंगे। आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अब इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।